हलो फ्रेंज मैं परिक्षित जोबर्म पुतरा लाइफ मनेजमेंट कोच एंड मोटिवेशन स्पीकर इस विक में आप लोगों के साथ पैरेंटिंग का बहुत ही बड़ा लेसन एक इंस्पिरेशनल स्टोरी के माधियम से शेर करना चाहता हूं येस दोस्तो एंड ये स्टोरी एज़ा मधर एज़ा फादर आप लिए बहुत ही जादा यूसफुल हो सकती है दोस्तो ये जो स्टोरी है वो दो फ्रेंट्स के बारे में हैं एक का नाम है मगन और एक का नाम है मोहन दोनों को प्लांट्स उगाने का बहुत ही बड़ा शौक इसलिए दोनों दोस्तों ने अपने घर के आंगन के अंदर प्लांट्स उगाए हुए थे जो मगन था वो अपने प्लांट्स की बहुत ही ज्यादा कैर करता था उसको मैंने रोज दो बार पानी देना जब भी जैसे दूप का टाइम होता था उस समय पे उसके उपर अपने पाना वो सारी चीजे वो एकदम अच्छी तरीकी से करता था at the very same time जो दूसरा जो दोस्त था जो उसके सामने ही रहता था वो मोहन वो प्लाण की उतनी केर नहीं करता था कभी कबार दो दिन में, कभी कबार तीन दिन में एक बार पानी डालता था कभी वो प्लांट को खाद देना वो शायद महिने में या दो महिने में कभी कबार करता था प्लांट को नहलाने का काम, उसको साफ सफाई करने का काम वो शायद हपते में या 15 दिन में जब फ्री होता था तब ही करता था तो ये उतनी केर नहीं करता था ये जो मगन है अपनी प्लान की बहुत ही ज़ादा केर कर रहा है जो मोहन है वो अपनी प्लान की उतनी ज़ादा केर नहीं कर रहा था around 50-60 percentage के आसपा से care करता था और दोस्तों एक बार क्या हुआ कि अचानक से वो गाउं के अंदर बहुत ही बड़ी आंधी आई बहुत ही बड़ा तुफान आया और बहुत जोर से हवा बहने लगी आंधी कम्प्लीट हुई दोनों फ्रेंट्स अपने घर से बाहर आया और देखा तो दोस्तों जो दोस्त अपने प्लांट्स की बहुत ही जादा क्यार करता था वो मगन के सारे जो प्लांट्स थे वो तैस नहस हो चुके थे वो जमीन से उखड़ गए और तू तो जरा भी केर नहीं करता था और तेरे सारे के सारे प्लांट्स एजटीज है ऐसा क्यों एंड तब जाके वो समझाता है अपने दोस्त को कि देख मैं मेरे सारे प्लांट्स को दो दिन में या कभी कबार तिन में पानी देता था इन इसलिए जब उसकी जो पानी की जरूरत थी वो पानी की जरूरत को पुरा करने के लिए उसकी जड़े थी वो जमीन के अंदर फैल दी जाय रही थी and तेरे case में तो हर रोज उसको दो बार पानी देता था तो वो पानी की उसकी जरूरत को complete करने के लिए जड़ो को फ़लने की जरूरत थी ही नहीं and इसलिए वो roots उपर उपर ही रहे थे and इसलिए जब तेज हवा वही तो उसके साथ तेरे जो भी plants थे वो भी साथ में उखड गए और जो मेरे plants थे उसकी root मजबूत थी root एकदम जमीन तक गई हुई थी and इसलिए उसको कोई problem नहीं आया same में दोस्तों मैं यहाँ पर as a mother as a father आपको भी कहना चाहता हूँ दोस्तों बच्चों की परवरिश करना हर एक विक्ति को अच्छा लगता है बच्चे हर ममी बापा को अच्छे लगते है पर दोस्तों आजकल के ममी बापा वो जो मगन गलती करता था वैसे ही गलती करते है उसकी सारी जरूरते उसकी जो भी demand है उस सारी की सारी as it is complete कर देते है उसके लिए बच्चों को कभी भी महनत करनी ही नहीं पड़ती जब बच्चे ये महनत नहीं करता उसकी जो skill है वो कभी निखर के नहीं आती उसकी जो talent है वो कभी develop नहीं हो तो पाती इसलिए ज़्यादे तर ये बच्चे जीवन के अंदर और कुछ नहीं कर पाते और ज़्यादा सफलता नहीं पा पाते इसलिए यदि आप आपके बच्चे की सही माइने में help करना चाहते है तो मैं आपको कहना चाहता हूँ आपके बच्चे की help करना कम कर दे यदि आप आपके बच्चे की बहुत ज़ादा help कर रहे हैं तो actual में आप आपके बच्चे की help नहीं कर रहे हैं यदि आप आपके बच्चे की real में help करना चाहते हैं तो उसके help करना कम करते हैं मैं काफी parents को देखता हूँ जब जो दोस्तों है बच्चा कुछ काम कर रहा है और मम्मी प्रोजेक्ट वर्क कम्प्लीर कर रही है दोस्तों यहां पर मम्मी को लगता है कि मैं मेरे बच्चे की हल्प कर रही हूं पर शायद यही मम्मी बच्चे की एक्चुल में हल्प नहीं कर रही है वो वो पौंधा बना रही है जो थोड उतनी कम help करेंगे, एक्चुल में आप उसकी उतनी ज्ञादा help करेंगे, कि वो अपने पहरों पे खड़ा हो पाए, वो अपने जीवन के अंदर ज़्यादा confident हो पाए, वो ज्यादा powerful हो पाए, ज्यादा subtle हो पाए, इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूं कि आप हो सके, उतनी कम से कम help करें आप ऐसी कौन सी help जो आपके बच्चों को करते थे एंड जो आज के बाद आप नहीं करेंगे एंड वो खुद करें वो बच्चा खुद खुद capable हो जाए उसके लिए आप उसकी help करेंगे तो मैं चाहूंगा क्यों आप जल्दी से comment box में लिखें और वैसे parents जो वैसे सारे parents के अंदर awareness लाने के लिए मैं चाहूंगा कि ये वीडियो हो सके उतने ज्यादा से ज्यादा parents से काप spread करें and yes दोस्तों आपके लिए good news है मेरा एक private training program है दो घंटे का personalized मेरा webinar है parenting को लेकर and जिसका link में ने यहाँ पर आप logo के साथ description के अंदर share किया हुआ है number one मैं आप से ये चाहूंगा कि आप कौन सी मदद कम करना शुरू करेंगे वो आप comment box में आप लिखे and ये वीडियो हो सके उतने जादा से जादा parents तक आप share करे and number two मैं आपको ये चाहूंगा कि यदि आप आपके बच्चे को genius बनाना चाहते हैं यदि आप आपके बच्चे के study से related problems को दूर करना चाहते हैं तो मेरा दोस्तो दो घंटे का मेरा वो private training program है वो webinar है मैं ये चाहूंगा कि आप वो link पे जाए आपका registration करे and आप वो पूरा webinar आप attend करे दो घंटे का training program होगा दोस्तो so you make sure कि वो दो घंटे के जब आपके पास free time हो तभी आप वो training program को आप attend करे and दोस्तो आपको वो program कैसा लगता है वो भी आप वहाँ पर मेरे साथ share कर सकते है so I hope कि यह story आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी और yes दोस्तो हम मिलेंगे next week ऐसा ही नए powerful वीडियो के साथ but yes आप कह दिया as a parent कोई प्रश्ण है आप आपके बच्चे के अंदर कोई improvement लेना चाहते है तब जल्दी से परिक्षित जुबन पुत्रा life coach नाम के mobile app को download करे and उसमें ask us में जाते हुए वो प्रश्ण अब सीधा मुझे दक पहुचा सकते हैं so दोस्तो मिलेंगे अगले हपते ऐसा ही नए powerful वीडियो के साथ बबाई, take care झाल